Hello Friends, अनअकैडमी आपके लिए लेके आया है I T JEE NEET foundation category में सब्सक्रिप्शंस। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको अनअकैडमी के कुछ बहुत ज़्यादा जो एडवांटेजेस है वो दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, आप जहाँ भी हो, एनी टाइम एनीवेयर कहीं से भी आप पढ़ सकते हैं। आप अपने बेस्ट एजुकेटर से सीख सकते हैं, आप मल्टीपल क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं जहाँ कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। एक और चीज़ आपको बताऊँ, आपके जो टीचर्स हैं वो आपको अलग-अलग स्ट्रेटेजीज और अलग-अलग आपको गाइडलाइंस देते रहेंगे, जिसकी मदद से आप बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हो। अनलिमिटेड क्विज हो सकते हैं, साथ ही में आप अपने खुद भी क्विज के होस्ट बन सकते हो। जी हाँ, आप चाहो कि अपने दोस्तों का आपको क्विज लेना है तो होस्ट बन के आप क्विज ले सकते हो। स्टडी मटेरियल आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाता है और डाउट क्लियरिंग सेशन आपके लिए अवेलेबल हो। तो दोस्तों बिना देरी किए आपको लेना है अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन। जी हाँ दोस्तों, तो सब्सक्रिप्शन की जो डिटेल्स है वो हम देख लेते हैं। आप देख सकते हैं कि अभी जो सब्सक्रिप्शन के जो रेट्स है वो बहुत कम हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, एक साल के लिए पहले हमको 17,500 पे करना होता था, अब तेरह पा-, तेरह सात सौ पचास पे करना है। और अगर आप Pawan Wagh कोड यूज़ कर लेते हो तो आपको 10% का वहाँ डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आप 2 इयर्स के लिए सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको 19,250 पे करना है, लेकिन अगर Pawan Wagh कोड यूज़ कर लोगे तो आपको वहाँ पर भी 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों बिल्कुल देरी मत कीजिए, जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और अपनी फाउंडेशन की, आपकी I T J E की और आपकी नीट की तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए। आप प्लस और आइकॉनिक दो तरह के सब्सक्रिप्शन अवेलेबल हैं, आप दोनों में से जो भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहो ले सकते हो। दोनों की प्राइसेस आपके सामने हैं, तो बिल्कुल देरी मत कीजिए, let's crack it.
Hello everyone, welcome to Pawan Wagh Academy. I am Ankita, your friend. और गाइस आज के क्लास में हम लोग देखेंगे आपका नेक्स्ट वाला part, chapter number 5, acid bases salt standard 9 का। तो लास्ट वाले क्लास में हम लोगों ने देखे थे बड़े ही खतरनाक वाले कैलकुलेशंस जो आप लोगों को लगते थे बहुत ज़्यादा टफ, लेकिन मैंने उसको बना दिए थे आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ईजी। I hope कि आप सबको बहुत ज़्यादा वो सारा का सारा टेबल बहुत पसंद आया होगा। चलिए अब मूव करते हैं हम लोग अपने आगे के पार्ट की तरफ, जो कि है आपका पीएच। तो चलिए भाई देखते हैं ये पीएच क्या चीज़ है और पीएच का कंसेप्ट क्या होता है। चलिए देखते हैं इस पार्ट को। चलिए भाई, इसमें सबसे पहली चीज़ जो आती है ना, वो आती है आपकी PH scale. सबसे पहली चीज़ जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ना भाई, वो डिस्कस करने वाले हैं PH scale. और ये जो PH scale है ये आप लोग अभी नहीं पढ़ रहे हो, ये आप लोग बहुत पहले से पढ़ते आए हो भाई। मुझे पता है हर एक बच्चा बच्चा जानता है कि PH scale जो होती है वो कहाँ से कहाँ तक होती है और PH scale का मीनिंग क्या क्या होता है। I know सबको पता है, लेकिन फिर भी हम लोग उसको एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं सो that जो भी हमारा आगे का पार्ट रहेगा ना वो एकदम बढ़िया तरीके से क्लियर हो जाएगा। चलिए भाई देखते हैं कि PH scale एक्चुअली स्टार्ट कहाँ से कहाँ तक होती है। तो अगर मैं बात करती हूँ ना PH scale की, तो भाई ये होती है आपकी PH scale.
जो भी PH स्केल होती है वो स्टार्ट होती है भाई जीरो से, ठीक है, और वो एंड होती है फोर्टीन पर। मतलब आपकी जो PH स्केल है वो जीरो से लेकर फोर्टीन तक होती है। PH स्केल जीरो से लेकर फोर्टीन तक होती है। सेंटर पे होता है सेवन। मतलब यहाँ पे मुझे ये जानने को मिला भाई कि जो भी जीरो से लेके सेवन तक पीएच अगर किसी भी सब्सटेंस का आता है तो उसी सब्सटेंस को आप क्या बोलते हो, एसिडिक, ठीक है। किसी भी सब्सटेंस का अगर पीएच जीरो से सेवन के बीच में आता है, जीरो से सेवन के बीच में अगर किसी भी सब्सटेंस का पीएच आता है तो उसी को आप लोग सारे के सारे क्या बोलते हो, एसिडिक सब्सटेंस। अगर किसी भी सब्सटेंस का पीएच सेवन से लेके फोर्टीन तक आता है तो आप लोग ही बता दो भाई Acid का उल्टा क्या होता है, बेस होता है, तो उसी को आप लोग बोलेंगे कि वो वाला जो सब्सटेंस है वो कैसा है, वो वाला सब्सटेंस है आपका बेसिक नेचर का, या तो फिर वो वाला सब्सटेंस जो है वो है आपका बेस। अब दिमाग में क्वेश्चन ये आता है कि ठीक है ना, ठीक है मैम, सब समझ गया, ये तो हमको भी पहले से पता था कि अगर PH स्केल जो होती है वो जीरो से लेके फोर्टीन तक होती है, जीरो से सेवन तक एसिडिक के लिए होता है और सेवन से फोर्टीन तक बेसिक के लिए होता है। लेकिन आप हमको ये तो बताओ कि सेवन पे कौन आएगा, आप लोग ही बता दो भाई। सेवन एक ऐसा नंबर है जो Acid का भी पार्ट है, सेवन एक ऐसा नंबर है जो बेस का भी पार्ट है, तो हम लोग क्या समझे भाई, याद रखना, याद रखना भाई सारे के सारे, सेवन का मतलब ही क्या होता है, Neutral सब्सटेंस। ना तो वो एसिडिक है ना तो वो बेसिक है, क्योंकि सेवन जो है ना वो इधर साइड का भी है और इधर साइड का भी है, दोनों साइड में सेवन आता है, इसीलिए सेवन जो है ना तो वो घर का है ना तो वो घाट का है, इसीलिए सेवन जो है वो कैसा है, वो आपके Neutral नेचर का है भाई, समझे या नहीं समझे। चलिए बढ़ते आगे की पार्ट की तरफ। अब आगे मैंने यहाँ पे ये जाना भाई कि अगर मैं बात करती हूँ ना Pure Water की, अगर मैं Pure Water की बात करती हूँ तो अगर आप लोग ध्यान से देखते हो तो जो भी आपका Pure Water होता है वो किस कुछ इस फॉर्म में होता है। सबको पता है भाई वाटर में क्या होता है, वाटर का फॉर्मूला क्या होता है भाई, एच टू ओ होता है। लिख दिया मैंने, और कुछ नया थोड़ी किया भाई। Pure Water हो चाहे कोई भी वाटर हो, फॉर्मूला तो एच टू ओ ही रहेगा ना भाई, लिख दिया इसको एच टू ओ, ठीक है। अब आप लोगों ने देखो क्या देखा भाई, जो भी आपका Pure Water होता है ना वो डिसोसिएट तो होता है। डिसोसिएशन का मतलब होता है टूटना, डिसोसिएशन का मतलब होता है टूटना। तो जो भी आपका Pure Water है ना वो डिसोसिएट होता है, लेकिन कैसा, to a very small extent.
मतलब आपका जो Pure Water है वो डिसोसिएट तो होगा भाई, वो टूटेगा तो हाँ भाई हाँ टूटेगा, डिसोसिएट होगा, लेकिन बहुत कम एक्सटेंट पर ही वो डिसोसिएट होता है। आप लोग ही बता दो भाई, पानी के अंदर में दो चीजें होती है, कौन से कौन से दो आयंस पानी के अंदर में होते हैं? एक होता है आपका H प्लस आयन और एक होता है आपका OH माइनस आयन। मतलब पानी के अंदर में दो चीजें होती है। जब भी पानी टूटता है, जब भी पानी का डिसोसिएशन होता है तो हमेशा दो टाइप के आयन बनते हैं। एक होता है आपका H प्लस आयन और एक होता है आपका OH माइनस आयन। लेकिन सबसे काम की खास बात यह है भाई कि जो भी आपका H प्लस आयन है और जो भी आपका OH माइनस आयन है ना, इनका प्रपोर्शन पता है कैसे होता है? Are formed in equal proportion, are formed in equal proportion. मतलब आपका H प्लस आयन और आपका OH माइनस आयन जो होते हैं वो इक्वल प्रपोर्शन में बनता है। कहना मुझे यहाँ पे यह है कि जितना H प्लस आयन बना होगा ना, उतना ही बिल्कुल OH माइनस आयन बना होगा। ऐसा नहीं बोल सकते कि H प्लस ज़्यादा बनता है, OH माइनस कम बनता है या OH माइनस ज़्यादा, ऐसा कुछ नहीं बोल सकते भाई, क्योंकि ये क्या है, पानी है। पानी जो है वो डिसोसिएट होता है लेकिन बहुत कम एक्सटेंट पर, बहुत कम अमाउंट पर। कौन से आयंस में? H प्लस और OH माइनस आयन। लेकिन H प्लस जितना बनेगा ना, याद रखना OH माइनस आयन भी उतना ही बनता है, ठीक है। मतलब H प्लस आयन और OH माइनस आयन फॉर्म तो होते हैं भाई, लेकिन कैसे होते हैं? इक्वल प्रोपोर्शन में, समझे या नहीं समझे? चलिए और आगे बढ़ते हैं। और आगे आप लोगों ने ये जाना भाई कि जो भी आपका Pure Water होता है ना, जो भी आपका Pure Water होता है, मतलब जो भी आपका H2O होता है, उसका जो पीएच होता है ना भाई, या उसका जो पीओएच होता है ना भाई, वो दोनों के दोनों कैसे होते हैं? सेवन होते हैं। तो क्या आप में से मुझे कोई बता सकता है कि जो भी आपका Pure Water है उसका पीएच भी सेवन है, उसका पीओएच भी सेवन है? अब दिमाग में क्वेश्चन आता है, ठीक है मैम, ठीक है, पीएच तो सेवन है, ये बात ठीक है, लेकिन पीओएच कैसे सेवन आया वो हमको बताओ। पीएच तो सेवन है ठीक है, लेकिन पीओएच सेवन कैसे आया वो हमको नहीं समझा। सुनो भाई ध्यान से देखो, यहाँ पे H प्लस आयन जितना बना ना उतना ही आपका OH माइनस आयन बना, मतलब जितना पीएच रहेगा ना उतना ही आपका पीओएच भी रहेगा। ये पीएच और पीओएच के फॉर्मूले क्या है, टेंशन मत लो, अभी सब अपन लोग प्रैक्टिस लेंगे क्वेश्चंस की। लेकिन उससे पहले एक चीज समझ लो भाई, Pure Water जो होता है, Pure Water बहुत सारे एंट्रेंस का क्वेश्चन है ये। जो भी आपका Pure Water रहता है ना भाई, उसमें H प्लस आयन और OH माइनस आयन इक्वली बनते हैं। H प्लस आयन का पीएच सेवन है, इसलिए OH माइनस आयन का भी पीएच कितना है, सेवन है, मतलब ही आपका पीओएच भी कितना है, सेवन है। याद रखना पीएच और pOH of pure water is seven. ठीक है भाई, ले लो इस पार्ट का जल्दी से स्क्रीनशॉट।
अब चलिए भाई बढ़ते हैं आगे के पार्ट की तरफ। आगे के पार्ट में हम लोगों ने अभी तो फिलहाल ये देखा कि जो भी आपका Pure Water है उसका पीएच भी है सेवन, उसका पीओएच भी कितना है, सेवन है। अब आप लोग ही जरा देखो भाई इधर, और आप लोग ही मुझे बता दो, इसका पीएच सेवन है भाई, इसका पीएच सेवन है, मतलब आपका जो Pure Water है क्या वो एसिडिक है या वो बेसिक है या वो Neutral है। फॉर your का information, pH of pure water is seven, मतलब ही आपका जो भी Pure Water है ना वो कैसा है, Neutral नेचर का है। याद रखना भाई कि Pure Water जो होता है वो आपका Neutral नेचर का होता है। Pure Water कैसे नेचर का होता है? Pure Water होता है भाई आपका Neutral नेचर का, क्योंकि उसका पीएच का वैल्यू कितना होता है, सेवन होता है। समझ गए भाई? चलिए ठीक है भाई, चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब आगे आप लोगों को जो फॉर्मूला याद रखना है ना भाई, आगे आप लोगों को जो फॉर्मूला याद रखना है ना भाई वो ये है, जरा ध्यान देना। जो भी पीएच होता है, पीएच का मतलब होता है माइनस लॉग की base ten concentration of H plus ion, ठीक है। इसी का मतलब एक और चीज होती है, पीओएच का मतलब क्या होगा, माइनस लॉग की base ten concentration of OH minus ion. अब जरा ध्यान दो भाई, इधर देखो सारे के सारे, जब मैंने यहाँ H लिखा ना तो यहाँ कंसंट्रेशन भी किसका आया, H plus ion का। जब मैंने यहाँ OH लिखा ना तो यहाँ कंसंट्रेशन भी किसका आया, OH माइनस आयन का। याद रखना भाई, अगर आप पीएच निकालते हो तो कंसंट्रेशन भी किसका लेंगे, H plus ion का। अगर आप पीओएच निकालते हो तो आप लोग कंसंट्रेशन भी किसका लेंगे, OH माइनस आयन का ही तो लेंगे ना। ये हुआ आपका पहला फॉर्मूला, ये हुआ आपका सेकेंड फॉर्मूला। अब जो थर्ड फॉर्मूला है ना भाई, वो इसी फॉर्मूले से ऑब्टेन होता है, वो होता है concentration of H plus ion equals to ten की पावर माइनस पीएच, ठीक है भाई। कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस जो होता है उसका मतलब होता है टेन की पावर माइनस ऑफ पीओएच, ठीक है भाई। अब जरा ध्यान से देखो, अगर आप concentration of H plus ion को कैलकुलेट करते हो तो आप टेन की पावर में पीएच को लेंगे। अगर आप concentration of OH minus ion को कैलकुलेट करते हो तो आप टेन की पावर में पीओएच को लेंगे। सुनो भाई, फॉर्मूले तो चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, या साइंस हो, या साइंस टू हो, कोई भी साइंस हो, फॉर्मूले तो भाई समझ के रट्टा ही मारना पड़ता है। मतलब हम लोग समझ सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं फॉर्मूले को रट्टा तो मारना ही पड़ता है, क्योंकि फॉर्मूले के बिना अपना काम नहीं हो सकता। तो मैंने अभी आपको टोटल फोर फॉर्मूले बताए। P H equals to minus log के base ten concentration of H plus ion, यहाँ भी है H, यहाँ भी है H। P O H equals to minus log की base ten concentration of O H minus ion, अगर यहाँ है OH तो यहाँ भी क्या आएगा भाई, OH ही तो आएगा। Concentration of H plus ion equals to ten की पावर माइनस ऑफ पीएच, वो बिल्कुल इसी से ऑब्टेन हुआ है।
और concentration of OH minus ion equals to 10 की पावर माइनस ऑफ pOH। ठीक है भाई, चलिए अब ये फॉर्मूले का यूज करके हम लोग करेंगे कैलकुलेशंस को। ठीक है, अगर आप लोग ध्यान से देखते हो Pure Water की अगर मैं बात कर रही हूँ Pure Water की, तो Pure Water के केस में जो पीएच है उसका भी वैल्यू आपका कितना है, 7 है, और जो भी आपका पीओएच है उसका भी वैल्यू कितना है, 7 है। तो अगर मैं आपको पूछती हूँ concentration of H plus ion कितना होगा, और अगर मैं आपको पूछती हूँ concentration of OH minus ion कितना होगा, तो क्या हम लोग पीएच के हेल्प से concentration of H plus ion और concentration of OH minus ion को कैलकुलेट कर सकते हैं? सोचो सोचो जरा, कर सकते हैं या नहीं कर सकते? अरे भाई दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आप लोग कैलकुलेट नहीं कर सकते। अगर हमारे अंदर हो पावर तो हम लोग दुनिया को हिला सकते हैं भाई। तो ये फॉर्मूला क्या चीज़ है, चलिए देखते हैं भाई इस पार्ट को ध्यान से देखना, ध्यान से। आपको कैलकुलेट क्या करना है, concentration of H plus ion and concentration of OH minus ion. चलिए भाई यूज करेंगे थर्ड वाला formula, concentration of H plus ion equals to 10 की पावर माइनस ऑफ पीएच। जो भी आपका कंसंट्रेशन रहता है ना H plus ion का, उसका मतलब ही क्या होता है, 10 की पावर माइनस ऑफ पीएच। आ जाओ भाई इधर, 10 की पावर माइनस ऑफ पीएच का वैल्यू कितना है, जल्दी से देखो भाई पीएच का वैल्यू कितना है, पीएच का वैल्यू है 7। ठीक है भाई, ध्यान से देखो, ध्यान से। आपको पीएच का वैल्यू दे रखा था, आपको पीओएच का भी वैल्यू दे रखा था, आपको पूछा गया था concentration of H plus ion और आपको पूछा गया था concentration of OH minus ion. Concentration of H plus ion का फॉर्मूला होता है 10 की पावर माइनस ऑफ पीएच। तो लिख दिया भाई मैंने इसको 10 की पावर माइनस ऑफ पीएच। 10 को एज इट इज लिखो, माइनस को एज इट इज लिखो, पीएच के जगह पे पीएच का वैल्यू लिख दो भाई। 10 को एज इट इज लिखो, माइनस को एज इट इज लिखो, पीएच के जगह पे पीएच का वैल्यू लिख दो भाई। अब दे जरा इधर देखो भाई, इधर देखो सारे के सारे इधर पीएच का वैल्यू कितना है 7, लिख दिया 7 को, ये आ गया आपका concentration of H plus ion. इसी को देखो और कैसे लिख सकते हैं, इसी को क्या आप ऐसे नहीं लिख सकते हो, concentration of H plus ion equals to 1 into ten की पावर माइनस सेवन, बिल्कुल लिख सकते हैं भाई। अरे भाई किसी भी नंबर को अगर 1 से मल्टीप्लाई किया तो वही तो नंबर आता है ना, समझे या नहीं समझे? मैक्सिमम क्वेश्चंस में बहुत सारे ओलंपियाड्स के एग्जाम्स है या आपके नाइन्थ स्टैंडर्ड में बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आधे से ज़्यादा पब्लिक को सॉल्व ही करते नहीं आता। वो सोचते हैं पी एच सेवन है तो concentration of H plus ion 10 की पावर प्लस सेवन होगा, बट याद रखना भाई, याद रखना 10 की पावर माइनस ऑफ पीएच होता है, मतलब 10 की पावर माइनस सेवन आएगा। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो 1 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन। ठीक है भाई, अब जरा इधर आ जाओ, अगर मुझे निकालना है concentration of OH minus ion को, तो concentration of OH minus ion के लिए क्या फॉर्मूला है? 10 की power minus of pOH। Concentration of OH minus ion का फॉर्मूला है 10 की पावर माइनस ऑफ pOH। समझे या नहीं समझे? ये फॉर्मूले को एज इट इज मैंने देख के लिख दिया। ठीक है भाई, जरा इधर आ जाओ सारे के सारे। 10 की पावर माइनस ऑफ pOH का वैल्यू कितना है? 7। लिख दो भाई 7। मतलब जो भी आपका कंसंट्रेशन है ना OH माइनस आयन का, उसका वैल्यू कितना आया? 10 की पावर माइनस सेवन। देखो भाई, क्या हम लोग इसको ऐसा नहीं लिख सकते concentration of OH minus ion equals to 1 into ten की पावर माइनस सेवन? बिल्कुल लिख सकते हैं भाई। क्यों? क्योंकि 1 को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई किया तो वही नंबर आता है भाई, कोई फर्क नहीं पड़ता है। याद ये रखना है, PH scale 0 से लेके 14 तक होती है। 0 टू 7 मतलब Acid, 7 टू 14 मतलब बेस और 7 मतलब Neutral. आपका जो Pure Water होता है उसका पीएच भी होता है 7, उसका पीओएच भी होता है 7। मतलब आपका जो Pure Water है ना भाई, वो कैसा होता है? Neutral होता है। फिर मैंने आपको बताया पीएच का मतलब होता है माइनस लॉग की base 10 concentration of H plus ion. pOH का मतलब बताया माइनस लॉग की base 10 concentration of OH minus ion. फिर हम लोगों ने और दो फॉर्मूले डिराइव किए और इनकी हेल्प से हम लोगों ने कैलकुलेशंस को किया। ले लो भाई जल्दी से इस पार्ट का स्क्रीनशॉट, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। चलिए भाई अब बढ़ते आगे पार्ट की तरफ। दिमाग में सबसे पहला क्वेश्चन जो आता है ना वो ये है, क्या मैम कब से स्टार्टिंग से क्लास में P H P H P H P H P H लगा के रख दिया, समझ गया ना हमको पीएच। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपने हमको पीएच तो बहुत बढ़िया तरीके से समझाया, कोरा पीएच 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 ही तो कर रहे थे। आप हमको ये तो बताओ ये पीएच को कैलकुलेट कैसे करेंगे भाई? हमारा दिमाग थोड़ी कैलकुलेट कर सकता है पीएच को। पीएच को कैलकुलेट करने के लिए कुछ ना कुछ तो लगता होगा ना। तो मैम आप हमको बताओ ना ये पीएच कैसे कैलकुलेट करते हैं। पीएच तो हमको समझ गया भाई पीएच क्या होता है, सारी चीज़ें समझ गए, थ्योरेटिकल कैलकुलेशन भी समझ गए। आप हमको ये तो बताओ कि हम लोग ये पीएच ऑफ सॉल्यूशन को कैसे निकालेंगे। मतलब अलग अलग मेथड होती है ना पीएच निकालने की, कैलकुलेशंस तो देख लिए भाई, लेकिन अलग अलग मेथड होती है हम लोग पीएच को कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए देखते हैं किसी भी सॉल्यूशन का अगर आपको पीएच निकालना हो तो आप लोग कौन सी कौन सी एक्सपेरिमेंटल मेथड्स का यूज करेंगे। चलिए देखते हैं इस पार्ट को। तो अभी हम लोग देख रहे हैं भाई आपका पीएच ऑफ सॉल्यूशन को कैसे आप लोग कैलकुलेट करेंगे। तो जो भी आपका पीएच रहता है ना किसी भी सॉल्यूशन का, किसी भी सॉल्यूशन का जो भी आपका पीएच रहता है ना भाई, उसको आप तीन वे से डिटरमाइन कर सकते हो। ठीक है भाई, जो भी आपका सबसे पहला वे रहता है वो रहता है यूजिंग पीएच पेपर। मतलब आप लोग पीएच पेपर की हेल्प से भी पीएच को निकाल सकते हो। सेकंड रहता है आपका पीएच मीटर।
और थर्ड रहता है आपका Universal Indicator. थर्ड रहता है भाई आपका Universal Indicator. मतलब यहाँ पे मैंने ये जाना भाई कि जो भी आपका पीएच रहता है किसी भी सॉल्यूशन का, उसको हम लोग टोटल थ्री वे से डिटरमाइन कर सकते हैं। पहला है आपका पीएच पेपर, सेकंड है आपका पीएच मीटर और थर्ड है आपका Universal Indicator. पीएच पेपर में कुछ भी नहीं रहेगा भाई, बस एक नॉर्मली सा पेपर रहेगा और पेपर को आप उस कंपाउंड के अंदर में डालेंगे या उस लिक्विड के अंदर में डालेंगे और देखेंगे कि वो पीएच पेपर पे कलर कौन सा आया। जो भी कलर आता है आप उसको PH स्केल में देखेंगे और उससे बता देंगे कि ये जो कंपाउंड है इसका नेचर क्या है। ये आप लोगों ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स में भी किया होगा। जो भी पीएच पेपर का पीस मिलता है ना, उसको उस कंपाउंड के अंदर डालो या उस लिक्विड के अंदर में डालो और देख लो कौन सा कलर आया है। उस कलर के हिसाब से आप मैच करोगे कि ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है। जैसा भी आपका कलर रहेगा ना भाई, वो कलर के हिसाब से आप लोग उसको डिटरमाइन कर सकते हो। जैसे कि अगर आप लोग ध्यान देते हो तो यहाँ पे आपको देखो एक पीएच स्ट्रिप दे रखी है बुक के अंदर में। ये जो पीएच स्ट्रिप दी है ना, यहाँ पे अलग अलग कलर्स दे रखे हैं। तो जब आपने पीएच पेपर उसके अंदर में डाला तो इसमें से जो भी कलर आता है आप उस हिसाब से उसका पीएच कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है भाई, अब आते हैं पीएच मीटर पर। पीएच मीटर जो होता है ये एक इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट होता है। पीएच मीटर क्या है भाई? पीएच मीटर आपका एक इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट जिसमें देखो क्या होता है, आप लोग एक बीकर लेते हो और इस बीकर के अंदर में जो भी आपका सॉल्यूशन है उसको लेते हो। ठीक है भाई, यहाँ पे आप लोग क्या करते हो, यहाँ पे आप लोग एक पीएच मीटर का रॉड होता है और वो कनेक्टेड होता है डायरेक्टली आपके इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट से। ये आपका इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जो आपको पीएच का वैल्यू डायरेक्टली बता देता है। ठीक है, तो पीएच मीटर आपका एक इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम लोग कुछ भी नहीं करते, एक बीकर लेते हैं, उसके अंदर सॉल्यूशन बना देते हैं, वो लिक्विड का सॉल्यूशन जिसका पीएच आपको निकालना हो, उसके अंदर में आप लोग पीएच मीटर को डिप करते हो। जब आप लोग ये पीएच मीटर के रॉड को डिप करते हो तो यहाँ पे इस मीटर में वैल्यू आ जाती है कितनी पीएच है। ठीक है भाई, थर्ड रहता है आपका Universal Indicator. जो भी आपका Universal Indicator रहता है ना, it is made by mixing, it is made by mixing several indicators, several synthetic indicators in different proportion. मतलब आप लोगों ने यहाँ पे ये जाना भाई कि जो भी आपके Universal Indicators रहते हैं ना, आप उनको बनाते हो कैसे, बहुत सारे अलग अलग सेवरल सिंथेटिक इंडिकेटर्स को। मतलब जो भी आपके सिंथेटिक इंडिकेटर्स है ना, बहुत सारे अलग अलग इंडिकेटर्स हैं, उन सबको मिक्स करते हो और उन सबको मिक्स करके एक स्पेसिफिक इंडिकेटर बनता है जिसका नाम होता है Universal Indicator. जैसे कि इसका नाम ही है Universal Indicator, मतलब ये कैसा होगा भाई, ये सभी के मिक्सिंग से बना होगा।
इतना मुझे आइडिया मिल जाता है। तो ये जो इंडिकेटर है, जब मैं बहुत सारे इंडिकेटर्स को अलग-अलग कंसंट्रेशन पे, अलग-अलग प्रपोर्शन पे मिक्स करती हूँ तो मुझे उससे क्या मिलता है, Universal Indicator. अब दिमाग में क्वेश्चन आता है, ठीक है मैम, ठीक है, बहुत बढ़िया तरीके से समझा हमको कि टोटल हम लोग तीन मेजर मेथड्स की हेल्प से पीएच को निकाल सकते हैं। पहला है आपका पीएच पेपर की हेल्प से, सेकंड है आपका पीएच मीटर की हेल्प से और थर्ड है आपका Universal Indicator की हेल्प से। बट फिर भी दिमाग में क्वेश्चन आता है, आप हमको ये तो बताओ कि तीनों में से सबसे एक्यूरेट मेथड कौन सा है मैम। याद रखना भाई, पीएच पेपर आप लोग कर रहे हो, Universal Indicator भी आप लोग यूज कर रहे हो, लेकिन ये वाला जो डिवाइस है ना, ये इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है और इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट कभी भी वैल्यू गलत नहीं दे सकता। पीएच पेपर में आपके यूज करते वक्त कभी-कभी क्या होता है, डार्क पर्पल आता है और हमें समझ में नहीं आता है, हम समझते हैं ये लाइट पर्पल है और वो डार्क पर्पल रहता है। तो अपने अगर आंखों से थोड़ी सी भी अगर गलती हो गई ना, तो वहां पे आपका पीएच का वैल्यू गलत निकलेगा, मतलब यहाँ पे एरर हो सकता है। Universal Indicator में आप सॉल्यूशंस को मिक्स करते हो तो उस वक्त सॉल्यूशन का कलर जो होता है ना, वो अपनी आंखें एकदम एक्यूरेट कलर नहीं पहचान सकती, आइडेंटिफाई नहीं कर सकती। मतलब यहाँ पे भी आपकी थोड़ी बहुत तो मिस्टेक हो सकती है। लेकिन भाई ये जो है ना, ये इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है, ये एकदम एक्यूरेट होता है। मतलब मैं ये कह सकती कि जो भी आपका पीएच मीटर से आप पीएच निकालेंगे वो बेस्ट मेथड है पीएच निकालने का, क्योंकि वो जो मेथड रहता है वो सबसे ज़्यादा खतरनाक वाला एक्यूरेट रहता है, क्योंकि वहाँ इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके ये इलेक्ट्रिक मीटर आपको आइडिया दे रहा है। समझे या नहीं समझे भाई, ले लो इस पार्ट का जल्दी से स्क्रीनशॉट। चलिए भाई, अब मैं यूँ कह सकती हूँ कि अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं असली Acid और बेस की केमिस्ट्री। यहाँ से स्टार्ट होती है आपकी Acid की बेस के साथ वाली केमिस्ट्री। तो चलिए देखते हैं एसिड बेस केमिस्ट्री को। एसिड बेस केमिस्ट्री में हम लोग देखने वाले हैं रिएक्शंस Acid की बेस के साथ। मतलब ही हम लोग बेसिकली ये देखेंगे कि आपका जो Acid है वो किस तरीके से आपके बेस के साथ में रिएक्ट करता है, आपका जो Acid है वो किस तरीके से बेस के साथ में रिएक्ट करेगा, ये हम लोग देखेंगे। अब रिएक्शंस तो बहुत सारी है भाई, लेकिन ये जो रिएक्शंस है ना, अगर हम लोग ये सारी रिएक्शंस को एक एक करके पढ़ते बैठे तो थोड़ा टाइम लगेगा। लेकिन उससे पहले अगर हम लोगों ने एक छोटा सा चार्ट देख लिया ना, तो उससे हमारा पार्ट जो है ना एकदम बेस्ट तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग reaction of acid and bases कैसे क्या रहेगी, उसके सबसे पहले एक छोटे से चार्ट को। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, जो भी चार्ट मैं ड्रॉ करूंगी वो आप लोग भी अपने कॉपी में ड्रॉ करो, उससे आपका एकदम वर्क इजी हो जाएगा और पढ़ने में भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ईजियर एंड इंटरेस्टिंग लगेंगी। चलिए देखते हैं उस चार्ट को जिसके बारे में मैं इतने देर से आपको बता रही हूँ।
तो सबसे पहले भाई जो भी आपका चार्ट है वो है reactions of acid and bases. Reaction of acid and bases के चार्ट को हम लोग देख रहे हैं भाई। इसमें आपके बहुत सारे रिएक्शंस हैं, ठीक है भाई। सबसे पहली रिएक्शन एक दो, चलिए भाई देखते हैं। सबसे पहला है आपका Neutrilization reaction. Neutrilization reaction ये सबसे पहली रिएक्शन आपको पढ़ना है। सेकंड रिएक्शन जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है भाई reaction of acid with metal. Third reaction आपको पढ़ना है reaction with reaction of acid with oxide of metal. Fourth आपको पढ़ना है reaction of base with oxide of non metal. और लास्ट आपको पढ़ना है reaction of acid with carbonates and bicarbonates. ठीक है भाई, तो ये रहा आपका वो चार्ट। मतलब समझ जाओ कि अब आपके इस चैप्टर के अंदर में कितने सारे रिएक्शंस की केमिस्ट्री आने वाली है। इसीलिए मैं बोलती हूँ ये जो चैप्टर है ना सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके पूरे के पूरे नाइन्थ स्टैंडर्ड के अंदर में, क्योंकि ये जो चैप्टर है ना उसमें बहुत सारे बेसिक्स है। जिसने ये चैप्टर दिल लगा के सच्चे दिल से सारे के सारे पार्ट देखा ना, मैं उसको भाई अश्योरेंस देती हूँ, कंफर्मेशन देती हूँ कि उसके सारे के सारे बेसिक कंसेप्ट्स केमिस्ट्री के बेस्ट तरीके से क्लियर हो जाएंगे। चैप्टर बड़ा है, पार्ट्स ज़्यादा रहेंगे भाई, लेकिन एकदम बेस्ट तरीके से सारी चीज़ें जो समझेगी ना वो टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में आपको is going to help you like anything. ठीक है, तो इतने सारे रिएक्शंस अभी आपके हमको पढ़ना है। अब ज़रा ध्यान दो भाई, ये रिएक्शन का अगर आपको चार्ट समझ में आ गया ना तो ये रिएक्शंस पढ़ना will be easy for you. तो सबसे पहले रिएक्शन हम लोग पढ़ेंगे Neutrilization reaction, नेक्स्ट पढ़ेंगे reaction of acid with metal, third पढ़ेंगे reaction of acid with oxide of metal, fourth रहेगा आपका reaction of base with oxide of metal and fifth रहेगा आपका reaction of acid with carbonates and bicarbonates of metal. तो ले लो भाई सारे के सारे इस पार्ट का स्क्रीनशॉट। एक गारंटी देती हूँ मैं इन सारे के सारे रिएक्शंस को एकदम बेस्ट वे में समझाने की कोशिश करूंगी। ठीक है भाई, ले लो जल्दी से इस पार्ट का स्क्रीनशॉट।
चलिए भाई, जैसे कि चार्ट में तो हम लोगों ने बहुत सारी रिएक्शंस देखी, उसमें की सबसे पहली वाली रिएक्शन को अभी हम लोग करते हैं डिस्कस। तो जो भी आपकी फर्स्ट वाली रिएक्शन है एज पर द चार्ट, उसका नाम है Neutrilization reaction. Neutrilization reaction सभी को आता है, लेकिन Neutrilization reaction के बिना अपने एक भी रिएक्शन डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि न्यूट्रलाइजेशन जो रिएक्शन है ना वो सबसे बेसिक रिएक्शन है पूरे के पूरे एसिड बेस केमिस्ट्री का। तो चलिए देखते हैं सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बेसिक एसिड बेस केमिस्ट्री की रिएक्शन जिसका नाम है Neutrilization reaction. चलिए देखते हैं भाई इस रिएक्शन को फटाफट से। तो पहले हम लोग डिस्कस कर रहे हैं आपकी Neutrilization reaction. कौन सी रिएक्शन भाई? Neutrilization reaction. चलिए देखते हैं कि आपकी Neutrilization reaction क्या कहती है। जरा ध्यान से देखना भाई, नाम ही क्या है? न्यूट्रलाइजेशन। नाम में ही क्या आ रहा है? Neutral आ रहा है। मतलब कहना मुझे यहाँ पे ये है, जैसे नाम वैसे काम। हम लोग बोलते हैं ना, जैसे लोगों के काम होते हैं वैसे उनके नाम होते हैं। बिल्कुल वही वाला किस्सा हर एक जगह पे लगता है। अगर आप लोग इसका नाम देखते हो ना तो इसका नाम ही है Neutrilization reaction. मतलब ही इसके अंदर में कौन सा वर्ड आ रहा है भाई? Neutral वर्ड आ रहा है। मतलब इसके अंदर में जो भी प्रोडक्ट फॉर्म होगा ना वो भी कैसा रहेगा भाई? Neutral रहेगा, क्योंकि नाम ही है Neutrilization reaction. मतलब कहना मुझे यहाँ पे ये है भाई कि इसके अंदर में जो भी प्रोडक्ट फॉर्म होगा ना वो कैसा होगा? Neutral. देखो भाई क्या होता है, जब भी आप Acid के अंदर में डालते हो बेस को तो आपको हमेशा क्या मिलता है? सॉल्ट प्लस पानी। याद रखना भाई इस चीज को, याद रखना सारे के सारे। जब भी आप लोग Acid के अंदर में बेस को डालते हो तो आपको क्या मिलता है? सॉल्ट प्लस पानी। ये जो सॉल्ट होता है ना ये Neutral नेचर का होता है। ये जो सॉल्ट होता है ना भाई ये Neutral नेचर का होता है। समझे या नहीं समझे? Acid के अंदर में जब बेस को डालते हैं तो वो आपको देता है सॉल्ट प्लस पानी। ये जो सॉल्ट होता है ना ये Neutral नेचर का होता है। मतलब Acid ने बेस को क्या कर दिया? न्यूट्रलाइज कर दिया। Acid ने बेस के इफेक्ट को क्या कर दिया? खत्म कर दिया। इसलिए आप लोग इस रिएक्शन को क्या बोलेंगे भाई? Neutrilization reaction. ठीक है भाई, अब जरा इधर देखो भाई क्या होगा। जब आप लोगों ने लिया HCl को, HCl के अंदर में अगर आप लोग डालते हो NaOH को, तो यहाँ पे जो आपका HCl है ना वो है आपका Acid, जो भी आपका NaOH है ना वो है आपका बेस। जब भी Acid के अंदर में बेस को डालते हैं, जब भी Acid के अंदर में बेस को डालते हैं हमेशा क्या बनता है भाई? सॉल्ट प्लस पानी।
जब भी Acid के अंदर में डालते हैं बेस को हमेशा क्या बनता है? सॉल्ट प्लस पानी। जब भी Acid के अंदर में डालेंगे बेस को बनेगा क्या? सॉल्ट प्लस पानी। अब कुछ लोग बोलते हैं हम लोगों को मैम सॉल्ट ही बनाते नहीं आता। अरे भाई जरा इधर देखो, सबसे पहले छोटे मोटे बाय प्रोडक्ट पानी को कर देंगे घर के बाहर। सबसे पहले छोटे मोटे बाय प्रोडक्ट पानी को कर देंगे रिएक्शन के बाहर। जो भी चीज बच जाएगी ना, जो भी चीज बच जाएगी ना, उनको जोड़ देंगे, उनको चिपका देंगे और प्रोडक्ट को बना लेंगे। सबसे पहले आपने छोटे मोटे बाय प्रोडक्ट पानी को कर दिया घर के बाहर। H और OH से क्या बनता है? पानी। बचा क्या? Cl और Na। Na और Cl को जोड़ दो भाई, और क्या बनेगा? वहां बनेगा आपका NaCl, जो कि होता है आपका सॉल्ट। ठीक है भाई, कभी भी Acid के अंदर बेस को डाले, सबको पता होता है, बच्चा बच्चा जानता है सॉल्ट प्लस पानी बनता है, बट बच्चा बच्चा ये नहीं जानता कि कौन सा सॉल्ट बनता है। याद रखना, सबसे पहले पानी को बाहर निकाल दो, जो भी बच जाता है ना उनको जोड़ देने का, उनको चिपका देने का और प्रोडक्ट को बना लेने का। ठीक है भाई, लेट्स स्टॉप हियर. बाकी सारे रिएक्शंस हम लोग करेंगे नेक्स्ट वाले का क्लास में discuss. Thank you very much for watching this video. चलिए भाई जल्दी जल्दी लाइक शेयर और कमेंट तो बनता ही है। Thank you.